Hello everyone, welcome to my YouTube channel आज हम आपके लिए लेके आए हैं UPSC Railway Exam से जोड़े जीके के कुछ most important questions ऐसे ही नई अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब केजिए हमारे चैनल को Notification के लिए बेल आइकन को दबाएं Question No.1 जनसंख्याई संक्रमन का सिधान्त का पहला चरण क्या सूचित करता है? Right answer है Option A उच्च जन्मदर और उच्च मृत्यूदर Next question 2011 की जनगर्णा के अनुसार भारत की जनसंख्या विश्व की जनसंख्या की कितने प्रतीशत है? Right answer है Option A 17.5 प्रतीशत Next question A home जनजाती भारत के किस राज्ये से समंदित है? Right answer है Option B असम Next question 2011 की जनगर्णा के अनुसार किस राज्ये में लेंगा अनुपात सबसे कम था? Right answer है Option A हरियाना Next question बक्सा टाइगर रिजर्व निमलिखित में से किस राज्ये में स्थित है? Right answer है Option C पस्चिम बंगाल Next question निमलिखित में से कौन एक भारत में आरक्षित जैमंडल नहीं है? Right answer है Option A गिर Next question निमलिखित में से कौन सा जिला उत्तर परदेश के तराई शेत्र में नहीं स्थित है? Right answer है Option D हर दोई Next question निमलिखित में से कौन सा सहर सुदुर पूर्व में स्थित है? Right answer है Option A Next question निमन में से कौन से राज्ये को भारत का बागराज कहा जाता है? Right answer है Option B मध्यप्रदेश Next question भारत की सिलिकॉन वैलि निमलिखित में से किस शहर में है? Right answer है Option A Bangalore Next question निमलिकित में से वहरा जी कौन सा है जिसकी सीमा महानमार से नहीं मिलती है राइट आंसर है ओप्षण D ह में घाले नेक्स्ट कोशन खिंट कुलू घाटी किसके बीच स्थित है राइट आंसर है ओप्षण A लद्धाख और पिर्पंजल नेक्स्ट कोश्चन निमलिखित में से कौन सी नदी सबरी माला की वार्षिक तीर्थियात्रा से जुड़ी है राइट आंसर है ओप्शन A. पेरियार नेक्स्ट कोश्चन निमलिखित में से वह नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतिय शेत्र में नहीं है राइट आंसर है, option B, ब्रमपुत्र नेक्स्ट कोश्टन, भारती प्रायद्वीप पठार का अकार क्या है? राइट आंसर है, option C, त्रिकोनाकर नेक्स्ट कोश्टन, भारत के भूभाग का शेत्रपल कितने लाख वर्ग किलोमीटर है? राइट आंसर है, option B, 3.28 Next question, हिमाले की सबसे बहारी परवत शेरनी का नाम क्या है? Right answer है, Option B, शिवालिक Next question, गंगा नदी और सिंधु नदी तंत्र के बीच कौनशा शेत्र है जो जल शेत्र को प्रितक करता है? Right answer है, Option D, अमबाला Next question, भारत की सबसे लंबी जील कौन सी है? राइट आंसर है ओप्शन A वेंबनाद जील नेक्स्ट कोशन किस नदी के बेसीन को भारत के उत्री दस राज्य उद्वारा बाटा गया है राइट आंसर है ओप्शन D गंगा नेक्स्ट कोशन कहां पर भागी रती और अलकनन्दा नदी के मिलने से गंगा नदी बनती है राइट आंसर है ओप्शन A देव प्रयाग नेक्स्ट कोशन भवानी सागर बांध या लोवर भवानी बांध के स्राज्य में स्थित है राइट आंसर है ओप्शन C नेक्स्ट कोशन एहमदाबाद कौन सी नदी के तट पर स्थित है राइट आंसर है ओप्शन A साबर मती नदी नेक्स्ट कोशन निमलिकित में से कौन सी नदी पूर्व से पस्चिम की और नहीं बैती है राइट आंसर है ओप्शन C कावेरी नेक्स्ट कोशन निमलिकित में इसे कौन सा पहला बंदरगा है जिसे गुजरात राज्ये में सतंतरता के बाद विक्सित किया गया था राइट आंसर है ओप्शन सी कांडला थैंक यू